गुड मॉनिंग दोस्तों अब मैं सुबह सुबह उठ रहा हूं और आपको भारत के जो रियल गाउं वो दिखाता हूं इसको दियात एरिया बोलते हैं ठंड का समय है कोहासा धेरे-धेरे है अब छट रही है लेकिन कोहासा फिर भी है यह है दियात एरिया भारत का खुबसु ठाब जोप्रित आपको देखने को मिलेंगे अंगी कि यह चोटे-मोटे घर है जोप्री है काउं का एक खुबसुरत हरा भडा गाउं सादा जीवन खुबसुरत जीवन अब फसल लगे हूए मखह के लेख सकता है यह छोटे-छोटे अभी जस्ट यहां बक्रिया यहां चरती हैं, सुबह का मौसम है, कुहा सा हलका छाया हुआ है, यह केले का पेड़ है, गाउं का खुब्सूरत साधा जिन्दिक यह तार का पेड़ है, यह बहुत ही एक जो प्राक्रितिक द्रिश्य होता है, गाउं में देखने को आपको मिल रहा है, यह मेरे गाउं का सुन्दर सा सुरा जुबता हुआ, लेकिन अभी सुरा दिखाया नहीं दे रहा है, क्यूंकि अभी हलकी कौहासा च्छाई हुई है, गाउं के सड़क में आपको एक दू गाड़ी देखने को मिल आते हैं, धिरे-धिरे गाउं का गाउं बदल भी रहा है, लोगों का रहन सहन, सब कुछ धिरे-धिरे बदल रहा है, वे देखेव को गाउं में बाइक पर कुर्सेल, गाउं का जिवन ही बहुत निराला है, खुबसूरत है, हरा भरा आपको देखने को मिलेगा, खेत, खलिहान है, फसल है, किसान है, भारत का एक सुन्दर सा गाउं होता है, जो जिसे भारत की जो खुबसूरती बसती है वो गाउं, चोटे चोटे जो पड़े, एक खुबसूरत सा घर, गाउं का घर, आम का पेड़े सामने में, फूल भावदे, देख रहो ना, आप देख लेए बन्यासे, रूर है पूरा, ना गोला पूरा है,